दोस्तों AMU CLASSES में फिर से आपका एक बार स्वागत है। मैं आपका अपना दोस्त लेके आ रहा हूँ UPTET के लिए बाल विकास मनोविज्ञान के कुछ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, UPTET के लिए डेट बढ़ जाने के कारण थोड़ा अच्छा खासा समय मिल गया है मुझे वीडियो बनाने के लिए, इसलिए मैं कुछ और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ला रहा हूँ बाल विकास मनोविज्ञान का, जो आपके सामने स्क्रीन पे दिख भी रहा है। और इसमें हम कुछ क्वेश्चन करेंगे और उसका प्रैक्टिस करेंगे। बड़ी ही इम्पॉर्टेंट और महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है, तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को इग्नोर मत करिएगा, देखिएगा शुरू से अंत तक वीडियो को, तब आपको जो है समझ में आएगा। क्योंकि बाल विकास मनोविज्ञान एक ऐसा पैटर्न है जिसमें अक्सर बच्चे मात खा जाते हैं और माइनस हो जाते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। क्वेश्चन पहला है कि निम्नलिखित में से कौन सा समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है। क्वेश्चन फिर से ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा समझ के लिए शिक्षण, समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है, यानी इन चार विकल्प में से कौन ऐसा है जो शिक्षण को समझ के लिए प्रदर्शित नहीं करता है। पहला है कि नियम कैसे काम करता है इसे स्पष्ट करने हेतु उदाहरण उपलब्ध कराने के लिए विद्यार्थियों को पढ़ाना। दूसरा है समानता और अंतर देखने एवं सादृश्यता स्थापित करने के लिए विद्यार्थियों की सहायता करना। तीसरा है विद्यार्थियों को एकांकी तथ्यों और क्रियाओं को याद करने की के योग्य बनाना। और चौथा है परिघटना या अवधारणा को अपने शब्दों में अभिव्यक्त करने के लिए विद्यार्थियों को कहना। देखिएगा ये सीटेट 2011 में ये क्वेश्चन पूछ चुका है, तो क्वेश्चन कहीं से भी किसी टेट में पूछ सकता है। साइको एक ऐसा विषय है, बाल विकास मनोविज्ञान एक ऐसा विषय है। तो ये मैंने इसको जो तैयार किया है तो पूरा लिखते हुए तैयार किया है कि यहाँ पे किस सन में कब पूछा है, किस एग्जाम में टेट के, ये भी लिखा है मैंने, ताकि इससे आपको हेल्प मिलेगा। तो इस पहले को वाले क्वेश्चन का आंसर तब क्या हो जाएगा आपके हिसाब से दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, विद्यार्थियों को एकांकी तथ्यों और प्रक्रियाओं को याद करने के योग्य बनाना, यानी याद करने वाली काम विद्यार्थियों के शिक्षण में तो करना ही नहीं है, तो यानी रटाने वाला काम कोई करना नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है शिक्षार्थी जो पहले सीख चुके हैं उसकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण में शिक्षार्थियों की मदद करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि शिक्षार्थी जो पहले सीख चुके हैं उनकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण में शिक्षार्थियों की मदद करना महत्वपूर्ण है। यानी कुछ चीज़ें जो पहले सीख चुके हैं उनकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण में शिक्षार्थियों की मदद करना क्यों महत्वपूर्ण है पूछ रहा है। नई जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना सिखाने में समृद्ध बनाता है, ठीक है।
दूसरा कह रहा है कि पूर्व पाठों को दोहराने का यह प्रभावी तरीका है, ठीक है। तीसरा कह रहा है पूर्व पाठों को दोहराने नहीं, सॉरी, तीसरा कह रहा है यह शिक्षार्थियों की स्मृति को बढ़ाता है जिससे सीखना सुदृढ़ होता है। चौथा कह रहा है कि यह किसी भी कक्षा अनुदेशन के लिए एक सुविधाजनक शुरुआत है। देखिए सीटेट में ये भी ये पूछ चुका है। तो क्या है ये कि सिखाने पहले सीख चुके जो विद्यार्थी उनकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण में शिक्षार्थियों की मदद करना एक महत्वपूर्ण है, क्योंकि तो इसका आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो का मेरे बच्चों ए, नई जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना सिखाने में स्मृति बनाता है। यानी पीछे जो बच्चा सीख के आया है उसको जो है नई जानकारी से जब जोड़ता है, नई जानकारी से पूर्व जानकारी को जोड़ के जो है स्मृति बनाया जा सकता है एक शिक्षक के रूप में आप करेंगे ये। क्वेश्चन नंबर तीन पे आइए। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सीखने के बारे में सही है? इनमें से कौन सा ऐसा कथन जो सीखने अधिगम जिसको कहते हैं के बारे में सही है? पहला जो है, पहला कह रहा है कि सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक रूप से सकारात्मक हो और शिक्षार्थियों को संतुष्ट करने वाला हो। बी कह रहा है कि सीखने के किसी भी चरण पर सीखना संवेगात्मक कारकों से प्रभावित नहीं होता। और सी कह रहा है सीखना मूल रूप से मानसिक प्रक्रिया है। और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर तीन में इसका कौन सा आंसर हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन का ए, सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक रूप से सकारात्मक हो और शिक्षार्थियों को संतुष्ट करने वाला हो। यानी सीखना क्या है? अधिगम एक ऐसा सीखना एक ऐसी प्रक्रिया जिससे वातावरण प्रभावी हो, वातावरण में वो जो है शिक्षार्थी जो क्या करे, संतुष्ट करने वाला हो, शिक्षार्थी को इस तरह का वातावरण उसको मिलना चाहिए जिससे वो संतुष्ट हो सके, वो जो चीज़ सीख रहा है उससे वो संतुष्टि महसूस कर सके, हाँ ठीक है मुझे उसको अच्छा लग रहा हो। तब क्वेश्चन नंबर चार पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि एक बच्चा, ठीक है, अतीत की समान परिस्थिति में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, यह किससे संबंधित है? ठीक है, यानी क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, ये भी सीटेट 2011 में पूछ चुका है, इसको मैंने लिखा है, उसमें बनवा दिया है, मैंने बाकायदे इसको तैयार करवाया है और उसमें लिखते गया हूँ कि कौन क्वेश्चन किस समय में कब पूछा गया है, तो ये आपको हेल्प करेगा सीटेट के लिए भी आने वाले फिर और इसमें भी यूपी टेट में भी। तो एक बच्चा अतीत की समान परिस्थितियों में, अतीत यानी बीता हुआ, अतीत में समान परिस्थितियों में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर, यानी जो पीछे अनुक्रिया किया है उसके आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, यह किससे संबंधित है इनमें से? सीखने का सादृश्यता नियम, ठीक है, दूसरा आपका कह रहा है सीखने का प्रभाव नियम। तीसरा कह रहा है सीखने का प्र, सीखने की प्रक्रिया का अभिवृत्ति नियम। और चौथा कह रहा है सीखने का तत्परता नियम। तो एक बच्चा अतीत की चीज़ों को अनुक्रियाओं के आधार पर नई अनुक्रिया को जो है जोड़ रहा है, तो ये कौन सा नियम, इसमें से कौन से नियम में आएगा? क्वेश्चन नंबर चार का आंसर आपका हो जाएगा बी, बी हो जाएगा दोस्तों, सीखने का प्रभाव का नियम। ठीक है दोस्तों, सीखने का प्रभाव का नियम। चलिए आगे चलते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच। तो क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है सीखना समृद्ध समृद्ध हो सकता है यदि वास्तविक दुनिया से उदाहरण को कक्षा में लाया जाए जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करें और शिक्षक उस क्रिया को सुगम बनाए। दूसरा कह रहा है कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री का प्रयोग किया जाए। तीसरा कह रहा है शिक्षक विभिन्न प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण का प्रयोग करे। चौथा कह रहा है कक्षा में आवधिक परीक्षाओं पर अपेक्षित ध्यान दिया जाए। सीखना समृद्धि हो सकता है, इनमें से क्या हो सकता है? सीखने में समृद्धि क्या हो सकती है? बढ़ावा देना, यानी सीखने में और तरक्की कैसे हो सकती है? तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आपका बहुविकल्पी का आंसर हो जाएगा ए दोस्तों, ए ए हो जाएगा। वास्तविक दुनिया से उदाहरण को कक्षा में लाया जाए जिससे विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करे और शिक्षक उस क्रिया को सुगम बनाए। अंतःक्रिया यानी एक दूसरे से, यानी वास्तविक दुनिया से उदाहरण को लाके कक्षा में बताया जाए। यानी कक्षा में अगर आप पढ़ा रहे हैं तो ऐसा उदाहरण दीजिए जिससे उस बच वास्तविक दुनिया का, जिससे बच्चे एक दूसरे से अंतःक्रिया करें और अंतःक्रिया करने के बाद जो है बहुत अच्छे से उसको सीख सकते हैं, सुगम बना सकते हैं सीखना। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर छः पे। क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है कि एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के साथ संबद्ध है? एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए कि उसकी क्षमता क्या है एक शिक्षक के रूप में। तो निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के साथ संबंध है? शिक्षा समाजशास्त्र, सामाजिक दर्शन, मीडिया मनोविज्ञान या शिक्षा मनोविज्ञान। तो क्वेश्चन नंबर छः का क्या आपको आंसर हो जाएगा? हो जाएगा आपका डी, शिक्षा मनोविज्ञान, साइकोलॉजी, एजुकेशन साइकोलॉजी। अगर एजुकेशन साइकोलॉजी उसकी क्षमता को समझने का प्रयास करना है तो शिक्षक को क्या होना चाहिए, किस क्षेत्र में उसका उद्देश्य से संबंध होना चाहिए? साइकोलॉजी का, साइकोलॉजी जान रहा हो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि शिक्षार्थियों का आत्म नियमन की ओर संकेत करता है। बीच में भरना है, सेल्फ रेगुलेशन कह रहा है, शिक्षार्थियों का आत्मनियमन की ओर संकेत करता है। विद्यार्थियों के व्यवहार के लिए विनियम बनाना, विद्यार्थियों के निकाय द्वारा बनाए गए नियम विनिमय, नियम विनिमय, विनियम, ठीक है। तीसरा कह रहा है स्व अनुशासन और नियंत्रण, और चौथा कह रहा है अपने सीखने का स्वयं पर्यवेक्षण करने की योग्यता। तो शिक्षार्थियों का आत्मनियमन किसके ओर संकेत कर सकता है? क्वेश्चन नंबर सात का आपका आंसर हो जाएगा। देख लीजिए, यही सही दिख रहा है कि अपने सीखने का स्वयं पर्यवेक्षण करने की योग्यता, यानी जो वो सीख रहा है उसको स्वयं जो है वो जांच रहा है कि कैसे, मतलब मैंने क्या सीखा है, स्वयं करे उसका पर्यवेक्षण वो। क्वेश्चन नंबर आठ पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जा सकता? निम्नलिखित में से किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में, देखिएगा यहाँ कह रहा है नहीं माना जा सकता, नकारात्मक कह रहा है। सीखना कुछ ऐसी चीज है जो कुछ अनुभवों के परिणाम स्वरूप घटित होती है। दूसरा कह रहा है व्यवहार का अध्ययन सीखना है। तीसरा कह रहा है अनअधिगम भी सीखने का एक हिस्सा है। और चौथा कह रहा है सीखना एक प्रक्रिया है जो व्यवहार में मध्यस्थता करती है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का आपका आंसर हो जाएगा बी, व्यवहार का अध्ययन क्या है, सीखना है। ठीक है, व्यवहार द्वारा व्यवहार का अध्ययन क्या करता है, वो सीखना कहलाता है। ठीक है, नहीं है, यही यही निम्नलिखित कथनों में सीखने के लक्षण के रूप में यही नहीं माना जाता है कि व्यवहार का अध्ययन जो होता है वो सीखना नहीं माना जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ पे आ जाइए। सिद्धांत के रूप में रचनावाद, सिद्धांत के रूप में रचनावाद पहला विकल्प है, दुनिया के बारे में अपना दृष्टिकोण निर्मित करने में शिक्षार्थी की भूमिका पर बल देता है। दूसरा कह रहा है सूचनाओं को याद करने और पुनः स्मरण द्वारा जांच करने पर बल देता है। तीसरा कह रहा है शिक्षक की प्रभुत्वशाली भूमिका पर बल देता है। और डी कह रहा है अनुकरण की भूमिका भूमिका पर केंद्रित है। तो क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है कि सिद्धांत के रूप में रचनावाद इनमें से क्या है, क्वेश्चन नंबर नौ का। तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ए, दुनिया के बारे में अपना दृष्टिकोण निर्मित करने में शिक्षार्थी की भूमिका पर बल देता है। ठीक है, आ जाइए अब क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है दोस्तों कि विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों के सीखने संबंधित समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतरीन तरीका है। विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर, यानी एक से पाँच तक के बच्चों की बात कर रहे हैं, विद्यार्थियों को सिखाने संबंधित समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका क्या है? तो उस क्वेश्चन के विकल्प पे आते हैं दोस्तों, उस क्वेश्चन के विकल्प पे, ठीक है। उस क्वेश्चन का विकल्प है कि पहला, अक्षमता के अनुरूप, यानी क्वेश्चन नंबर दस का विकल्प, अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना, महंगी और चमकदार सहायक सामग्री का प्रयोग करना, सरल और रोचक पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग करना, कहानी कथन पद्धति का प्रयोग करना। ये देखिए, ये भी सब जितना भी मैंने लिखा सब यहाँ डलवा दिया है नोट्स तैयार करने में कि सीटेट में कब कब पूछा हुआ है और आगे भी बहुत कुछ है, कहाँ कहाँ टेट में पूछा हुआ है। तो ये क्या है, इसका आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दस का ए दोस्तों, अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया का विशेषता नहीं मानना चाहिए। देखिएगा, नहीं कह रहा है, नहीं। निम्नलिखित में से कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं मानना चाहिए? शैक्षिक संस्थान की एकमात्र, शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहाँ जहाँ अधिगम प्राप्त होता है। दूसरा, सीखना एक व्यापक प्रक्रिया है। तीसरा, सीखना लक्ष्योन्मुखी होता है। और डी, अनअधिगम भी सीखने की प्रक्रिया है। तो इनमें से सीखने की प्रक्रिया की विशेषता में कौन सी विशेषता इन चारों में से नहीं है, ये पूछ रहा है। तो सीखने की क्वेश्चन नंबर ग्यारह में विशेषता इसमें से नहीं होगी, यह आपका हो जाएगा ए, शैक्षिक संस्थान की एक, शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहां अधिगम प्राप्त होता है। ये गलत है दोस्तों, क्योंकि सिर्फ शैक्षिक स्थान यानी स्कूल ही एक ऐसी जगह नहीं हो सकती जहां आपको अधिगम मिलेगा। अधिगम जो है आपको वातावरण में मिल सकता है, आदान अंत प्रक्रिया के दौरान भी मिल सकता है, कई तरीकों से अधिगम आप सीख सकते हैं, कोई जरूरी नहीं कि सिर्फ स्कूल में ही आप सीखेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर बारह का प्रश्न है, सीखने के सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को निम्नलिखित में से किसने बढ़ावा दिया? सीखने का अंतर्दृष्टि सिद्धांत थियरी को निम्नलिखित में से किसने बढ़ावा दिया? गेस्टाल्टवाद सिद्धांतवादी ने, पावलोव ने, जीन पियाजे ने या वाइगोत्स्की ने। ये देखिएगा बायोगस्ट्रस्की हो गया है, लेकिन वाइगोत्स्की ही है, प्रिंट में मिस हो गया होगा, वाइगोत्स्की है वो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर बारह का आपका आंसर हो जाएगा कि सीखने का अंतर्दृष्टि का जो सिद्धांत दिया है, जिसका बढ़ावा उन्होंने जो दिया है वो है गेस्टाल्टवाद सिद्धांतवादी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरणा, अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरणा सीखने वालों को स्मृति को तेज बनाता है, पुराने अधिगम से नए अधिगम को विभेदित करता है, एक दिशीय रूप से सोचने में सीखने वालों को प्रस्तुत करता है, या चौथा नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है। तो अधिगम एक प्रक्रम में अभिप्रेरणा, क्वेश्चन नंबर तेरह का आपका आंसर हो जाएगा डी, नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर चौदह पे। बचपन में बचपन में सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता है। बचपन के सॉरी बचपन के सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता इनमें से क्या है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह है, ये पूछ रहा है। पहला, बहुत तरीके से बच्चे वयस्कों के बराबर होते हैं, ठीक है। दूसरा कह रहा है बच्चों को युवा प्राप्त वयस्कों के रूप में सबसे अच्छा माना जाता है। सी कह रहा है बचपन आधारित रूप से प्रतीक्षा अवधि है। और डी कह रहा है बचपन वृद्धि एवं परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है। देखिएगा ये UPTET 2011 में पूछा है ये क्वेश्चन। तो बचपन का सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता क्या है? क्वेश्चन नंबर चौदह का आपका आंसर हो जाएगा डी, बचपन वृद्धि और परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि अल्पवयस्क बच्चों के अधिगम प्रक्रम में अभिभावकों की भूमिका होनी चाहिए। अल्पवयस्क बच्चों के अधिगम प्रक्रम में अभिभावकों की भूमिका क्या होनी चाहिए? निषेधात्मक, निगेटिव, अग्र सक्रिय, ठीक है, संवेदनात्मक या उदासीन। कैसी होनी चाहिए अभिभावकों की भूमिका इसमें? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आपका आंसर हो जाएगा बी, अग्र सक्रिय होना चाहिए। ठीक है, अग्र सक्रिय, निगेटिव तो होना ही नहीं चाहिए, अग्र सक्रिय होना चाहिए, उदासीन भी नहीं होना चाहिए। इस वर्ड से ही आपको पता चल रहा है कि भूमिका जो है पिता की, हमेशा पिता हो या कोई भी हो अभिभावक, उसकी अग्र होनी चाहिए।
प्रोएक्टिव होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह, बच्चा किस प्रकार सीखता है? इसमें से बच्चा, बहुत ही छोटा क्वेश्चन है लेकिन बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा ये भी UPTET 2011 में पूछ चुका है। बच्चा किस प्रकार सीखता है? क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है पुस्तकें पढ़कर सीखता है, परिचर्या द्वारा सीखता है, प्रश्न पूछकर सीखता है या कई प्रकार से। इनमें से बच्चा कैसे सीखता है? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर आपका हो जाएगा बच्चा जो है कई प्रकार से सीखता है। उस कई प्रकार में पढ़ के भी, प्रश्न पूछ के भी, चर्चा परिचर्चा या और भी बहुत कुछ तरीके से बच्चा जो है वो सीख सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आ जाइए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्न में सर्वोत्तम कौन सा है? एक अच्छा अध्यापक। निम्न में सर्वोत्तम, सर्वोत्तम कौन सा है? एक अच्छा अध्यापक, एक अच्छा अध्यापक तो विकल्प है अध्यापन के लिए व्याख्यान विधि का प्रयोग करना। यानी इसमें से सर्वोत्तम इस विकल्प में से कौन है एक अच्छा अध्यापक के लिए? ठीक है, अध्यापन के लिए व्याख्यान विधि का प्रयोग करता है। बी प्रायः प्रदर्शन के माध्यम से सिखाता है। आगे चलिए, आगे विकल्प है, आगे है क्वेश्चन नंबर आपके सत्रह का सी। देखिए UPTET ग्यारह में ये भी, ये UPTET है, उत्तराखंड का है। विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है। डी विद्यार्थियों को सदैव अनुशासन में रखता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का आपका आंसर हो जाएगा सी, विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है। क्या एक अच्छा अध्यापक उनमें से सर्वोत्तम क्या है? विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है। ठीक है दोस्तों, तो आइए क्वेश्चन नंबर अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह कह रहा है कि एक अध्यापक की दृष्टि में कौन सा कथन सर्वोत्तम है? एक अध्यापक की दृष्टि में कौन सा कथन सर्वोत्तम है? क्वेश्चन नंबर अठारह यह कह रहा है कि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। अध्यापक की नज़र में एक बच्चे के प्रति कौन सा सबसे अच्छा कथन है इसमें से? प्रत्येक बच्चा सीख सकता है, कुछ बच्चे सीख सकते हैं, अधिकतर बच्चे सीख सकते हैं, बहुत कम बच्चे सीख सकते हैं। तो इसमें से आपके हिसाब से कौन सा आंसर सही होना चाहिए? तो मेरे हिसाब से तो इसका क्वेश्चन का अठारह का आंसर हो जाएगा ए, एक अध्यापक की दृष्टि से सर्वोत्तम कथन है कि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। कोई ऐसा बच्चा नहीं है जो सीख नहीं सकता है। अगर आप सिखाने की शैली और बढ़िया तरीका जानते हैं तो एक बच्चा जो है बहुत अच्छे से सीख सकता है।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे आ जाइए। कह रहा है कि सीखने की प्रक्रिया में विद्यार्थी द्वारा की गई त्रुटियों के संबंध में आपकी दृष्टि में निम्न में से कौन सा कथन सर्वोत्तम है? सीखने की प्रक्रिया में कोई विद्यार्थी सीखने की प्रक्रिया में है और वो कोई त्रुटियाँ कर रहा है, तो आपकी दृष्टि में कौन सा कथन आप उसके लिए सर्वोत्तम होगा? क्वेश्चन नंबर उन्नीस ये पूछ रहा है। तो विकल्प में है पहला, विद्यार्थियों को कभी भी त्रुटियाँ नहीं करनी चाहिए, त्रुटियाँ अधिगम प्रक्रिया का भाग है, विद्यार्थी के लापरवाही के कारण त्रुटियाँ होती हैं, कभी-कभी विद्यार्थी त्रुटियाँ कर सकता है। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सबसे सटीक जो आंसर होगा आपका वो होगा बी, त्रुटियाँ अधिगम प्रक्रिया का भाग है, क्योंकि बच्चा जब गलती नहीं करेगा जब तक, तो वो कैसे सीखेगा, उस बात को कैसे जानेगा कि ये क्या चीज़ है। तो बच्चे का गलती करना बिल्कुल जरूरी है, तो त्रुटियाँ अधिगम की प्रक्रिया का भाग है। क्वेश्चन नंबर बीस पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है आपका दोस्तों कि एक कॉलेज जाने वाली लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली। यानी कोई लड़की है जो कॉलेज जाने वाली लड़की है, ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली है। लड़की की माँ ने उससे कहा कि कमरे से बाहर जाओ और कोट को खूंटी पर टांगो। लड़की अगली बार घर में प्रवेश करती है, कोट को हाथ पर रखकर अलमारी की तह पर जाकर कोट को खूंटी पर टांग देती है। यह उदाहरण है श्रृंखलागत अधिगम का, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम का, प्रत्यय अधिगम का, उपर्युक्त सभी। ये देखिएगा आर टेट राजस्थान टेट में पूछा है। इन सभी क्वेश्चनों को मैं छांट के लाया हूँ, सभी टेटों में जिस तरह से बना घुमा पूछा है सबको एक साथ मिक्स करके, ताकि आपको जो है कहीं से भी क्वेश्चन भाषाइकों का पूछ सकता है, इसलिए ये आपके लिए बहुत सहायक होगा। तो क्वेश्चन नंबर बीस का आपका आंसर हो जाएगा ए, श्रृंखलागत अधिगम का। ठीक है, फर्श पे डालने की उसकी आदत थी, उसकी माँ ने कहा कि कमरे से बाहर जाओ और कोट को खूंटी में टांगो, यानी श्रृंखलागत तरीके, यानी माँ जो है उसको जो है बता रही है तरीका कि कैसे आपको जो है घर में से बाहर आने से, घर में आने के बाद कैसे आपने अपनी चीज़ों को कहाँ रखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे आ जाइए। अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक, व्यक्तिगत कारक है। अधिगम को, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक कौन सा है इनमें से? संचार के साधन, समवयस्क समूह, अध्यापक या परिपक्वता एवं आयु। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आपका क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आपका आंसर हो जाएगा डी, परिपक्वता एवं आयु जो है वो अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है, व्यक्तिगत। ठीक है, अब आइए क्वेश्चन नंबर बाईस पर, अधिगम निर्योग्यता का लक्षण। देखिएगा लर्निंग डिसेबिलिटी कह रहा है, अधिगम निर्योग्यता का लक्षण है इनमें से कौन सा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, देखिएगा यूपी टेट के लिए भी। भागने की प्रवृत्ति होना, अशांत ऊर्जावान एवं विध्वंसक होना, अवधान संबंधित बाधा विकार, अभिप्रेरणा का अभाव। तो अधिगम निर्योग्यता का लक्षण है। क्वेश्चन नंबर बाईस का आपका आंसर हो जाएगा ये आपका सी, अवधान संबंधित बाधा या विकार। ठीक है, आ जाइए क्वेश्चन नंबर तेईस पर। रचनात्मक लेख का नियोजन होना चाहिए। रचनात्मक लेख का नियोजन होना चाहिए, कैसा प्लानिंग होना चाहिए? रचनात्मक नियोजन मतलब रचनात्मक लेख का कैसा प्लानिंग होना चाहिए, ये पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर तेईस। ठीक है, पहला इसका विकल्प है केवल उन छात्रों के लिए जो कक्षा स्तर पर पढ़ते हैं, केवल उन छात्रों के लिए जो लंबे वाक्य को लिख सकते हैं, सी केवल उन छात्रों के लिए जो समाचार पत्र के लिए लिखना चाहते हैं, और डी सभी छात्रों के लिए। तो क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर हो जाएगा आपका ये सभी छात्रों के लिए। रचनात्मक लेख का नियोजन तो सभी छात्रों के लिए होना चाहिए। ये देख लीजिएगा पी टेट में पूछा है, ठीक है, पंजाब टेट। आइए क्वेश्चन नंबर चौबीस का, सीखने के वे कौन से कारक हैं जो सीखने को प्रभावित करते हैं? इनमें से कौन से वो कारक है जो सीखने को प्रभावित करते हैं? शिक्षार्थी का शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौबीस कह रहा है प्रेरणा और उपलब्धि का अभिप्रेरण स्तर, उत्सुकता और इच्छा शक्ति, उपयुक्त सभी। तो इसमें तो ऐसे ही समझ में आ जा रहा है उपयुक्त सभी होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौबीस का हो जाएगा विकल्प आपका डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस को देखिएगा। सीखेन सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से और केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है, सीखने के सिद्धांत से संबद्ध है। यहाँ खाली है, इसका विकल्प बता दिखाते हैं हम आपको कि उसके बाद फिर पढ़ा जाएगा आगे। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का ये विकल्प है आपका, क्वेश्चन नंबर पच्चीस का ये विकल्प है कि विकासवादी, व्यवहारवादी, रचनावादी या संज्ञानवादी। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस का आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये आपका हो जाएगा सी, रचनावादी, सी क्वेश्चन रचनावादी। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर छब्बीस पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस कह रहा है कि शिक्षार्थियों को के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। देखिएगा नहीं शब्द यहाँ है, यही चीज़ें जो है अक्सर जो है सीटेट के एग्ज़ाम में भी कई लोगों ने जो है इस चीज़ों को जो है नकारात्मक पूछा था, लेकिन उन्होंने सकारात्मक आंसर दे के आए हैं और कई लोगों को ये गलतियाँ हुई हैं और ये गलतियाँ आपको भी दोहराना नहीं है इस बार, तो इसलिए ध्यान दीजिएगा, नहीं सब जहाँ होगा ऐसे ही क्रॉस कर लीजिएगा ताकि आपको पता चले कि निगेटिव चीज़ पूछ रहा है। शिक्षार्थियों को के लिए प्रोत्साहित नहीं करता। समूह कार्य में दूसरे शिक्षार्थियों के साथ सक्रिय रूप से अंतःक्रिया करने में, अधिक से अधिक पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं में हिस्सा लेने में प्रोत्साहित नहीं करता। सी, शिक्षक जो पूछ सकते हैं उन सभी प्रश्नों को उत्तर याद करने, कक्षा के अंदर और बाहर अधिक से अधिक प्रश्न पूछने में। तो क्वेश्चन नंबर 26 का आपका आंसर हो जाएगा सी। यही नकारात्मक दिख रहा है कि शिक्षक जो पूछ सकते हैं उन सभी प्रश्नों के उत्तर याद करने के लिए इनको प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए, किसको, शिक्षार्थियों को। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 27 पे। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन के लिए उचित उपकरण, देखिएगा फिर से एक क्वेश्चन ऐसा ही है, नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन के लिए उचित उपकरण नहीं है? मौखिक प्रश्न, सत्र परीक्षा, प्रश्नोत्तरी और खेल, दत्त कार्य, असाइनमेंट जिसको बोलते हैं, कौन सा नहीं है इसमें से? तो क्वेश्चन नंबर 27 का आपका आंसर हो जाएगा बीस, बीस कह रहे हैं सॉरी बी, सत्र परीक्षा यानी सालाना एग्जाम। क्वेश्चन नंबर 28, विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियां रह जाती हैं उनके निदान के बाद होना चाहिए। यानी विद्यार्थी जो सीख रहे हैं उनमें कुछ रिक्तियां जो बच गई हैं उनके निदान के बाद, यानी निदान करने के बाद क्या होना चाहिए? सघन अभ्यास कार्य, सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना, शिक्षार्थियों और अभिभावकों को उपलब्धि के बारे में बताना और समुचित उपचारात्मक कार्य। तो क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर आपका हो जाएगा डी, उपचारात्मक। जब निदान मतलब ये होता है दोस्तों कि जब निदान में आप उसके बच्चे की कमी को जान गए और जब आप कमी जान गए तो उसका क्या करेंगे, उपचार करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ गए होंगे मेरी बातों को। क्वेश्चन नंबर 29 पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि निम्न में से कौन शिक्षण कुशलता से संबंधित है? निम्न में से कौन इनमें से शिक्षण, शिक्षण कुशलता से या टीचिंग स्किल जिसको बोलते हैं से संबंधित है? श्यामपट्ट पर लिखना।